बीस मार्च दोजाबीस यानि आज से ठीक दो साल पहले ये वो दिन था जब सूबे के सत्ता से कमलनाथ सरकार की विदाई हुई थी अंदरूनी कलह और गुडबाजी ये वो फैक्टर थे जुनकी वज़ा से कॉंग्रिस जन्मत मिलने के बावजूद पांच साल सत्ता नहीं चला पाई अगले साल फर चुनाव होने हैं लेकिन आज भी सवाल यही है कि क्या कॉंग्रिस को दोजाबीस से सबक मिला करीब 15 महीने सरकार चुलाने के बाद ततकालन मुख्यमंत्रोई कमलनाथ ने इस्तिफा दे दिया था जो तरह दिख्टे सिंध्या के कॉंग्रिस छोड़ने की वज़ह से पार्टी विधानसभाग के अंक गणत में हार गई थी मध्यप्रदेश में कॉंग्रिस अगर सिंध्या को साथ पाई होती तो आज शायद सत्ता में होती लेकिन जन्मट में कॉंग्रिस की गुडबाजी फारी पड़ी पार्टी के अंदरूनी सियासत के आगे संगठन की श्रक्ती धेर हो गई कमलना दिखवजय और सिंध्या ये तीनों दिगज आपस में ताल मेल के साथ काम नहीं कर पाए कॉंग्रिस की लड़ाई बीजेपी के लिए मौका लाई कई दिनों के हाई वोल्टेज जो सियासी टुरामे के बाद सिंध्या ने समर्थगों के साथ खेमा बदला और बीजेपी का छोटा वनवास खत्म हो गया अगले साल फिर चुनाव है यानि कॉंग्रिस की अगनी परिक्षा ज्यादा वक्त नहीं बचा मौजुदा हलार पर नज़र डाले तो आज भी कॉंग्रिस में ऐसे नीताओं की कमी नहीं जो वक्त बेवक्त आँख दिखाते रहते हैं अरोन यादब अजय सिंग लक्षमर सिंग जैसे कई नीता हैं जिनके खुशी ना खुशी संगठन के बजाए सारवजन एक तौर पर सामनी आ जाती है कमलनाथ और दिखवज़ सिंग के बीच दाराद के खबरें भी सुर्खियों में रही हैं इसी बजट सत्र के तौरान पार्टी लाइन से भार जाकर जीतु बटवारी ने राजिपाल के बिखाशर का बहिशकार कर दिया था जाहिर है पार्टी के पास चनौतियों की कभी नहीं बीस मार्च को हटे नहीं थे हम कोई जनता नहीं हटाया थी चुनी होगी कमलना जी की सरकार थी खरीद फरोद करके जो 25-30 विधायक भारती जनता पार्टी ने ये जो पूरे हिंदुस्तान में एक नया लोकतन देनों ने स्थाभित किया कि खरीद फरोद करके सरकार बनाओ उसकी पढ़नीती ये थी लेकिन कॉंग्रेस पार्टी से डरने वाली नहीं हम लगादार मुकाबला करेंगे अगर इनके 1500 विधायक हैं देश में तो आज हमारे भी 7500 विधायक हैं और 45 सांसद हैं इनके तो एक बार दो रह गए थे इसलिए ये बहुत ज़्यादा एहंकार कॉंग्रेस के गुडबाजी पर बीजपी लगातार निशाना साथती रहती है बीजपी के हमलावर रुख को कॉंग्रेस नेताओं की आपसी बयानबाजी से और ताकत मलेगी कॉंग्रेस के पास में ना संगठन है ना पद्धती है ना विचारधारा है ना नेत्रत्त है कॉंग्रेस के पास में कुछ है तो वो है एक नहरू परिवार और उसकी चापलूसी बस इतना बचा है कॉंग्रेस में इसके इड़द इड़द पूरी कॉंग्रेस घूम रही है और ये मैं नहीं कह रहा, ये कांगरिस के वरिष्ट नेता कह जोगी। और ये कांगरिस के वरिष्ट नेता कह जोगी।